हेलो दोस्तों, Kaise hai ap sab? I hope आप सब ठीक ही होंगे। sharmilamehtavlog में आपका स्वागत है। तो आज है 11 जुलाई, मैं यहाँ पर आयरन कर रही हूँ। आज संडे का दिन है तो हस्बैंड का छुट्टी है आज, तो आज वो कहीं और ही जा रहे हैं, तो शर्ट मैं आयरन नहीं किया हुआ था। तो मैं अचानक से याद आया मुझे कि मैं आयरन नहीं की थी, क्योंकि लाइट नहीं था। कल मैं बताई थी आप लोगों से, कल 4 बजे ही लाइट चला गया था, फिर उसके बाद शाम को ही लाइट आया था, तो मुझे सुबह ही करना पड़ा जल्दीबाजी में। तो मेरा हो गया है आयरन वायरन, नाश्ता वास्ता सब बन चुका है। अब मैं इधर खाना बना रही हूँ। नाश्ते में मैं बनाई थी भिंडी का सब्जी और रोटी, और दही भी था, क्योंकि दही वाले आए हुए थे दही बेचने के लिए। इधर यादव आते हैं दही बेचने, तो मैं ली थी हाफ के जी, तो उसमें से मेरे हस्बैंड खाए हैं और मेरी बेटी खाई है, और कोई नहीं खाया, तो दही बच गया था, तो उसी से मैं यहाँ पर कढ़ी बना रही हूँ। तो वही अभी का खाना में मैं चावल, कढ़ी और आलू का भुजिया बनाऊँगी। दोस्तों मैं यहाँ पर बेसन का कढ़ी बना रही हूँ। चना दाल का भी कढ़ी बनता है, लेकिन अभी चना, चना दाल मैं फूलने के लिए नहीं डाली थी रात में, तो इसीलिए मैं बेसन का बना रही हूँ। और यहाँ वही दही को मैं फेंट ली थी पूरा पतला करके। मैं यहाँ पर बेसन में कुछ नहीं डाली थी, बस थोड़ा सा नमक और हल्दी डालकर फेंट ली थी। बहुत ज़्यादा देर इसको बेसन वाला फेंटना होता है, चना दाल वाला है ना, ज़्यादा नहीं फेंटना होता है, इसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है फेंटने में। तो यहाँ मैं रिफाइंड तेल यूज की थी छानने के लिए, उसी में से मैं बच गया था थोड़ा तेल, तो मैं वही तेल में फिर इसको तड़का लगाऊंगी। तो मैं इसमें जीरा और सूखी लाल मिर्च और कड़ी पत्ता डालकर फ़ौरन उसके बाद मैं मसाला डालूंगी इसमें। मैं दो तरीके से बनाती हूँ कढ़ी, लेकिन मैं आज एक तरीका दिखा रही हूँ आपको, दूसरे तरीके और कभी दिखा दूँगी। तो देखिए मैं यहीं पर लगाई हूँ अपने आंगन में एक छोटा डब्बा में कड़ी पत्ता लगा के रखी हूँ। एकदम छोटा सा पेड़ लाए थे मेरे हस्बैंड, दो पत्ती का, तो मैं इसको लगा दी थी कि कढ़ी बनाने में काम आता है कभी-कभी, और सांभर बनाने में भी काम आता है, तो मैं घर में ही लगा दी थी, नहीं तो फिर किसी के घर से मांगना पड़ता था। और फ़ोरन डालने के बाद फिर मैं इसमें मसाला डाल दी हूँ। मसाला वही मिर्च है, अदरक है, लहसुन है, जीरा है, गोलकी है और हल्दी है, बस यही मसाला डाली हूँ मैं सिलबट्टा में पीस कर। मेरे डब्बे में नमक ख़त्म हो गया था, तो मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, क्योंकि कल मुझे ये सब सारा डब्बा धोना है, इसीलिए मैं थोड़ा सा ही नमक डाली हूँ अभी। कल सारा डब्बा, डब्बा धोकर उसके बाद ही मैं सब में भरूँगी मसाला।
मैं हाल ही में सारे डब्बे को धोई थी, पर अभी मुझे फ्राइडे फास्ट स्टार्ट करना है संतोषी माँ का, तो मैं इसीलिए फिर से सारे डब्बों को और थोड़ा अच्छा से साफ़ सफाई करूँगी घर का। तो देखिए मैं यहाँ पर बेसन का घोल भी डाल दी हूँ। वही बेसन जिससे मैं पकौड़ा तली थी उसी में से थोड़ा बचा कर रख ली थी और वही बेसन को फिर पानी में घोल कर और डाल दी। अब इसको मैं करने के लिए छोड़ देंगी, वही बीस पच्चीस मिनट तक इसको करने के लिए छोड़ दूँगी। धीरे धीरे ये कड़ जाएगा, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद मैं इसमें दही वाला जो छाछ बनाई थी वो डाल दूँगी। और मैं पकोड़ा तल कर पानी में इसलिए नहीं डालती क्योंकि मुझे पसंद नहीं आता है, इसीलिए मैं पकोड़े को धोकर उसके बाद पानी डा, डाल देती हूँ वो वाला पानी कढ़ी में, तो ताकि वो धीरे धीरे फूल जाता है। तभी उधर मेरा मसाला अभी गाढ़ा हो रहा है कढ़ी, तब तक मैं इधर खाना बनाने टाइम जो बर्तन हो जाता है ना थोड़ा मोड़ा, ये हो धुलते रहता है बार बार, वही बर्तन है मेरा, तो वही मैं सोची कि थोड़ा धोकर हटा लेती हूँ। दोस्तों मैं इतना जल्दी जल्दी बर्तन नहीं धो रही हूँ, मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दी हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा था, इसीलिए मैं थोड़ा फास्ट कर दी हूँ। और दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, क्योंकि लास्ट में मैं आपको यहाँ पर frockmechain लगाने के लिए बताई हूँ, क्यों क्योंकि बहुत ऐसे घरों में फ़्रॉक तो ठीक ही रहता है, लेकिन चैन ख़राब होने के कारण सभी लोग फ़्रॉक को मतलब फेंक देते हैं या फिर यूज नहीं करते हैं, बस चैन टूटने के कारण। तो वही मैं बताई हूँ कि कैसे चैन लगाया जाता है घर में। कोई भी जो नहीं भी सिलाई सीखे हुए हैं उन लोग भी लगा सकते हैं। तो इसीलिए मैं थोड़ा बहुत बता देती हूँ कि हो सकता है आप लोगों को मेरे वीडियो से थोड़ा हेल्प मिल जाएगा, इसीलिए मैं चैन लगाकर बता दी हूँ आप लोगों को। दोस्तों मेरा छोटा सा आंगन है, इसीलिए यहीं पर मेरा देखिए यहीं पर कड़ी पत्ता जो अभी मैं तोड़ी थी यही यही डब्बा में मैं लगाई हूँ और बगल में यहीं पर मनी प्लांट है, तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, फैल रहा है मनी प्लांट। इतना ही छोटा आंगन में मैं बर्तन भी साफ़ करती हूँ और इधर मैं तुलसी जी भी लगाई हुई हूँ, इधर पूजा भी करती हूँ और गर्मी के दिनों में खाना भी यहीं पर चूल्हा रख के बनाती हूँ। तो यही आंगन में मेरा सब कुछ हो जाता है दोस्तों, काम आ जाता है। अभी देखिए बर्तन धोते धोते मेरा कढ़ी उबलने लगा है। देखिए थोड़ा गाढ़ा हो गया है पहले से, क्योंकि बेसन है ना तो बेसन फैलता है धीरे धीरे। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ छाछ।
इस तरह से बनाइएगा एक बार दोस्तों, देखिएगा आप लोगों को पसंद आएगा। यही कढ़ी अगर मैं नॉन स्टिक बर्तन में या फिर फैंसी चूल्हा में किसी में बनाऊंगी तो आप लोगों को थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। लेकिन मैं यहाँ पर अल्युमिनियम का कढ़ाई में बना रही हूँ और चूल्हे का मतलब कि कोयला का चूल्हा में बना रही हूँ तो थोड़ा अजीब लग रहा होगा देखने में, पर खाने में टेस्टी लगता है। और हाँ दोस्तों, एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट करके कहा है कि दीदी आप एक माइक ले लीजिए क्योंकि आपका आवाज़ बहुत कम आता है। तो ये बात सही है दोस्तों, मेरा आवाज़ थोड़ा कम आता है क्योंकि मैं मोबाइल से ही अपना वॉइस ओवर करती हूँ, इसीलिए। देखिए दोस्तों, ये मेरा भगना है, वो बोले थे मामी मेरा वीडियो नहीं बनाइएगा, लेकिन मैं आप लोगों को दिखाना चाहती थी इसीलिए मैं दिखा दी। तो मैं मैं माइक बहुत जल्दी ले लूँगी दोस्तों। देखिए मेरा कढ़ी अब हो ही चुका है। उसके बाद मैं दोपहर में सूट नहीं कर पाई थी दोस्तों। मैं तो आपको बताई हूँ कि मैं दोपहर में सिलाई करती हूँ, मुझे टाइम से देना पड़ता है। और मैं यहाँ पर आप लोगों को चैन लगाना बता रही हूँ, जो मैं आपको बोली थी कि लास्ट में मैं चैन लगाना बताऊँगी। तो देखिए ये पुराना फ्रॉक है किसी का, उन्होंने चैन ला कर दिया है। तो इस तरह से मैं लगाती हूँ चैन। अभी अभी टाइम हो रहा है, अभी तीन बज रहा है, तो मैं सोची कि लगा देती हूँ चैन। मुझे लगा दोस्तों कि हो सकता है मेरे वीडियो से किसी को हेल्प मिल जाएगा, क्योंकि इसमें कोई मेहनत नहीं है, बस देख देख के ही करना है। मैं भी नहीं जानती थी, लेकिन मैं करने से सीखी। आप लोग भी कोशिश करिएगा तो हो जाएगा। मेरे पास थोड़ा छोटा ट्राइपॉड है दोस्तों, तो मैं अच्छे से आपको नज़दीक से दिखा नहीं पा रही हूँ। मैं कोशिश करूँगी कि मैं अच्छे से आपको दिखाऊँगी, लेकिन फिर भी आप लोग अगर थोड़ा बहुत जानते होंगे सिलाई तो कर सकते हैं। कोई हार्ड नहीं है, बहुत इजी है एकदम। पुराना फ्रॉक में कोई भी लगा सकता है, भले ही कि नए ड्रेस में कोई लगा नहीं पाएगा क्योंकि कटिंग करके लगाने में थोड़ा मेहनत है, लेकिन पुराना वाला ड्रेस में कोई भी लगा सकता है, इसमें कोई मेहनत नहीं है।
तो देखिए दोस्तों, लग गया है frockmechain. अभी यही चैन नहीं लगा था तो फ्रॉक कोई काम का नहीं था, कचरा में फेंकने जैसा हो गया था। अब इसमें चैन लग गया है तो अभी फिर भी इसको कुछ दिन लोग पहन सकता है, क्योंकि अब ये पहले से भी अच्छा हो गया है। और दोस्तों, मेरी बेटी एक गुलदस्ता बनाई है कागज़ का, कलर करके कागज़ को, उसके बाद उस उसने राउंड राउंड करके रोज़ बनाया है और गुलदस्ता बनाई है। तो उन लोग कल से बोल रही थी, दी मम्मी मेरा भी गुलदस्ता का वीडियो बना दो ना, डाल दो ना उसी में। तो मैं सोची कि आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो देखिए मेरी बेटी ने बनाई है गुलदस्ता अपने से। उसको बहुत मन था कि आप लोगों को दिखाएं ये गुलदस्ता, मैं तो मैं दिखा दी आप लोगों को। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों और शेयर कीजिएगा। Thank you.